क्या हालचाल और कैसे हैं आप लोग? बहुत दिनों से आप लोग का इंतजार था ना, November आ जाए तब पढ़ूंगा, ठीक है। आज बात करेंगे कि आप board Exam 2023 का देने वाले हो, ठीक है। इंतजार करके बैठे थे कि जब November आएगा तभी से मैं पढ़ाई चालू करूंगा। क्या कसम खा के बैठे थे क्या? क्या तुमको किसी ने कसम दे दिया था कि तभी से तुम पढ़ना जब November आ जाए? अब देखो समय तो आ ही गया November, रोने से कोई मतलब नहीं है। अब तुम अपने दिमाग को उल्लू बना करके किसी भी तरीके से काम निकाल लो भाई, कोई ऑप्शन नहीं बचा है, कोई ऑप्शन। November है, अभी भी तुम्हारे पास पढ़ने के लिए बहुत समय है, पर्याप्त समय है, ठीक है, बहुत समय है। उस समय में तुम्हें क्या करना है, उस समय में तुम्हें सारे सिलेबस को देखो, सभी चैप्टर को पढ़ डालो, सभी चैप्टर को। अभी बहुत समय यार, कहीं कुछ समय नहीं गया है। फरवरी मार्च, अब तुम लोग यही सोच रहे हो एग्जाम कब होंगे, एग्जाम कब होंगे। भाई देखो, एग्जाम जब होना होगा होगा, उससे तुम्हें कोई मतलब नहीं है, उससे फर्क नहीं पड़ता है कि एग्जाम कब होंगे। जो तुम्हारे हाथ में है तुम उसे बेहतर करो, जो तुम्हारे हाथ में नहीं है उसके लिए क्यों परेशान होना, उसके लिए परेशान नहीं होते हैं। अधिकतर लोग मुझसे पूछते हैं भैया board Exam कब होंगे, तेईस कब होंगे, कब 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 कब, फोन करके पूछते रहते हैं। अरे भाई जब होना होगा होगा, क्यों परेशान पड़े हो? तुम जो अभी कर रहे हो, जिससे तुम्हारी पोटेंशियल, जिससे तुम्हारी ग्रोथ, जिससे तुम्हारी प्रोडक्टिविटी, जिससे तुम्हारी नॉलेज बढ़ सकती है, तुम उसको इंक्रीज करो ना भाई। पढ़ो, किताबें पढ़ो। अभी तुम्हारे पास समय है नंबरों को बढ़ाने का, लेकिन अक्टूबर November दिसंबर ऐसे करके महीने चले जाएंगे, ठीक है। आपका दिमाग आपसे बोल रहा होगा कि भाई November चल रहा है ना, दिसंबर से पक्का पढ़ेंगे। फिर दिसंबर में जाएगा, फिर वहां बोलेगा अरे यार क्या करना पढ़ना, दिसंबर अभी बहुत समय है, जनवरी में पढ़ लेना। जनवरी में पहुंच जाएगा, बोलेगा अरे अभी है तो एक महीना फरवरी, पूरा फरवरी पर है, मार्च में तो एग्जाम है, फरवरी पहुंच जाएगा। देखो कैसे गेम खेलता है तुम्हारे साथ। फरवरी में जब पहुंचेगा तब ये तुम्हें पता है कैसे बोलेगा, तुम बोलोगे अरे भाई देख फरवरी को बोला था, अब पढ़ते फरवरी से, तो बोलेगा अबे यार इतना कम समय बचा, इतने कम समय में तुम कैसे पढ़ पाओगे। ये लो पलट गया, पलट गया, अंत मौके पर ये पलट जाता है भाई। इसकी जो फंक्शन करने का इसका जो फंडा है ना, बहुत अच्छा है। अब क्या होगा, जब ये पलटेगा ना तब ये तुम्हें बोलेगा अबे जब तो तुम November में घूम रहे थे, November में पढ़ लिए होते, अक्टूबर में अच्छे तरीके से रिवीजन करते, दिसंबर में सब तुम्हारा रिवीजन कंप्लीट हो जाता, अब इतने दिन में कहाँ हो पाएगा। अब तुम्हारा मूड खराब, पहले से डिमोटिवेट थे, ये दिमाग तुम्हारा और डिमोटिवेट कर दिया। अब तुम परेशान किसी दूसरे व्यक्ति से नहीं हो, परेशान तुम खुद से हो।
खुद से परेशान हो गए, तुम्हारा दिमाग सिग्नल दे रहा है वैसे। इसलिए कहता हूं कि थोड़ा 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 इस दिमाग को लोड दो। और सबसे बड़ी बात आती है कि अगर इसको हम कुछ ना कर पाए तो कैसे इसको हैंडल करें, कैसे इसको कंट्रोल करें। तो कंट्रोल करने का सिर्फ एक ऑप्शन है, ध्यान करो। ठीक है, जो थॉट्स आ रहे हैं ना, बहुत विचार आ रहे हैं इसके अंदर, मेडिटेशन करो, एक चीज पर फोकस करो, बस वही ऑप्शन बचेगा आपके पास। इसलिए कहता हूं अभी November है, अभी आपके हाथ से कुछ भी नहीं गया है, अच्छे तरीके से पढ़ सकते हो, अच्छे तरीके से, क्योंकि ये November, ये 2022 का ये November कभी आने वाला नहीं है। अभी अच्छे तरीके से पढ़ करके आप अच्छे मार्क्स हासिल कर सकते हो। ये मैं तुम्हें कोई बहुत बड़ा मोटिवेशन नहीं देने वाला, देने आया हूं यहाँ पे, मैं मैं तुम्हें बस समझाने के लिए आया हूं, ताकि जिस रास्ते पर तुम जा रहे हो ना, जैसा दिमाग तुमसे करवा रहा है ना वैसे ही करवा रहा है। नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता देना ऐसे कर रहा है कि नहीं कर रहा है। सुबह चार बजे उठने के लिए बोलते हो, नहीं उठता है, बोल उठ जाओगे तुम, उठोगे बोलोगे हाँ हाँ अब उठना है बस, दिमाग बोलेगा अरे रुक जा दो मिनट आओ सो ले, तुम बोलोगे नहीं नहीं उठना ही है, अरे चल सो ले सो ले, नहीं नहीं बस उठना ही है, तो बोलेगा अच्छा एक काम कर, सिर्फ दस मिनट सो ले। कितने मिनट? सिर्फ दस मिनट। तुम जहां दस मिनट सोए, ये सो गया चार घंटे के लिए। अभी चार घंटे अपना मस्त था अपना, ये चार घंटे बाद उठा दस बजे, अब ये तुम्हें एक कोने से सिग्नल देगा कि अबे तुम तो सुबह उठ ही नहीं पाते हो, तुमसे क्या होगा जीवन में, तुम बर्बाद हो, तुम जीवन में कुछ नहीं कर पाओगे, तुम नकारे हो, तुम कुछ नहीं कर पाओगे, तुम भीख मांगोगे। बस ऐसे नहीं ऐसे सिग्नल देगा। जब ऐसे सिग्नल देगा तो आदमी अपने में परेशान हो जाएगा कि यार मैं सच में हूँ ऐसे यार ऐसे वैसे, बस ऐसे ही करता रह जाएगा। इसलिए कहता हूँ अगर इसको कि जिसने कंट्रोल कर लिया उसने दुनिया को जीत लिया। इसलिए अभी November है यार, कुछ नहीं गया है, सभी सब्जेक्ट को, सभी चैप्टर को आपको पढ़ना है, कोई रूल नहीं है, कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का फंडा नहीं है, सभी चैप्टर को पढ़ना है, अच्छे तरीके से पढ़ना है, नहीं तो तुम्हारा कुछ भी होने वाला नहीं है, ये याद करके चलना। ठीक है, आज के लिए यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Wish you all the best, thank you.